हे गाईज वैलकेम बैक टू माई यूट्यूब चैनल वायनेट हल दूस्तों आज के समय में हर दूसरा विक्ति अपने बढ़ते शुगर लेवल से परिशान है शुगर को कंट्रोल करने के लिए लोग तरह तरह के खादिप्रदार्तों का सेवन गरते हैं वहीं कई लोग अग्दोर बड़ी जिंदगी में शुगर को कंट्रोल करने में काफी जादा परिशानी आ जाती है अगर आप चाहते हैं कि आपको बिना महनत किये शुगर कंट्रोल हो जाए तो कुछ मिनिट्स एक्सरसाइज करने के साथ साथ आपको अपने खान पान पर भी द्यान देने के ज़रत होती है आज की विडियो में आपको एक एसी रेसिपी के बारे में बताने चाह रही हूं जिससे आप काफी हद तक सुगर виде के सकते हैं तो बिना देरी के जानते हैं रेसिपी के बारे में नमबर एक कैसे शुगर कंट्रोल कर सकता है ओट्स दोस्तो शरीर में बढ़ते शुगर लेविल को कंट्रोल करने के लिए ओट्स काफी हद तक फाइदमन्द होते हैं दरसल ओट्स में फाइवर की मातरा बहुत जादा होती है वहीं इसमें काप्स काफी जादा कम होता है ऐसे में ओट्स का क्लाइसेमिक इंडेक्स भी काफी कम हो जाता है जिसकी वज़़से ये शुगर रोगियों के लिए भी बेस्ट साबित होता है दोस्तों शुगर करने के लिए ओट्स की स्मूदी काफी हद तक फाइदा दे देती है आईए जानते हैं कैसे इस रेसिपी को त्यार खनना है आपको क्या जुरत होगी सामगरियों सबसे पहले ओट्स को दूद में बिगोकर रात भर के लिए छोड़ दे सुबा इसमें शहैद, केला, ब्ल्यूबेरीज को मिक्स करके अच्छे से इसे नाश्ते में शामिल करें इस तरह के ब्रिकफास्ट का सेवन करने से आपका शुगर लेवल जल्दी नहीं बढ़ेगा साथ ही आपके शरीर की अतिरिक्त वजन काफी तेजी से कम हो जाएगी तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो, उमीद करती हूँ मेरी एचान करें आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकोल भी न भूलें फिर मिलूँगी एक न्यूँ वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केर एंड बाबाई